सल्मान खान की जमानत याचिका पर शुक्रवार को सुनवाई हुई लेकिन सल्मान के साथ ही करोडो फैंस को निराश करते हुए कोट में बेल पर फैसला शनिवार के लिए टाल दिया गया है जमानत याचिका तो सजा सुनाय जाने के बाद गुरुवार को दाखिल कर दी गई थी लेकिन कोट से सुनवाई का वक्त नहीं मिला सल्मान एक राज जोदपुर जेल में काड़ चुके हैं इतना ही नहीं शनिवार को कोट का फैसला किस वक्त आता है ये भी उनके बाहर आने या नहीं आने में एहम हो सकता है कोट का फैसला पक्ष में आने की स्तिती में भी कागजी कारवाई का एक एक मिनट काफी एहम हो जाएगा जेल मैनुल के हिसाब से तैवक्त में अगर कोट का आदेश समय से जेल नहीं पहुचता तो सलमान बाहर नहीं आ सकेंगे वहीं अगर जमान त्याच का खारीच होती है तो सिर्फ वीकेंड के बाद भी कुछ दिन उन्हें जेल में ही रहना होगा तैह हैं कि सलमान जमानत के लिए हाई कोट में अपील करेंगे लेकिन वीकेंड होनी की वज़े से सोमवार से पहले सुनवाई मुश्किल होगी अब तक सलमान 18 दिन जेल में बिता चुके हैं पहली बार जब वनवी भाग ने 12 अक्टूबर 1998 को सलमान को हिरासत मिलिया था तो वो 17 अक्टूबर तक जेल में रहे इसके बाद घोडा फार्म हाउस मामले में 10 अप्रेल 2006 से 15 अप्रेल तक वो जेल में रहे सेशन कोट ने इस सजा की पुष्टी की थी तब 26 से 31 अगस्त 2007 तक सलमान जेल में रहे थे और अब एक बर फिर अगर सलमान के सितारे उनका साथ देंगे तो भी उनके अगले कुछ दिन जेल में ही बीतने वाले हैं इंडिया बॉलिवूड वाइरल की रिपोर्ट